So hey guys, welcome back to another video. और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं इसी LG G8X का charging test with 30 वाट, या कह लीजिए आप इसे Qualcomm Quick Charge 4 supported ये जो चार्जर है, मैं आज इसका इसी LG G8X के साथ इसका टेस्ट करने वाला हूं। हालांकि इससे पहले मैंने और भी कई सारे टेस्ट किए हैं, जैसे कि मैंने इसके 16.2 वाट वाले चार्जर से भी इसको चार्ज किया है और साथ ही इसको 10 वाट के वायरलेस चार्जर को भी इसके इससे चार्ज करके देखा है। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसको जाकर देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं उन लोगों के बारे में जिनके पास Qualcomm Quick Charge 4 supported वाले जो चार्जर होते हैं, क्या उस चार्जर से कितना टाइम लगता है इसी LG G8X को फुल चार्ज होने में, यहाँ पर आपको आगे इस वीडियो में पता चल जाएगा। हालांकि यहाँ पर मैं वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि मेरे पास जो ये चार्जर है वो है मेरे Asus ROG Phone 3 का, और ये 30 वाट के मैक्सिमम आउटपुट को सपोर्ट करता है, यानी कि आप इससे 27 वाट के भी आउटपुट को ले सकते हैं। तो ये कुल मिलाकर ये Qualcomm Quick Charge 4 को सपोर्ट करता है। आपके पास भी ऐसा कोई चार्जर होगा तो आप भी डेफिनेटली उस चार्जर से इस LG G8X को चार्ज कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको हर 20 मिनट में बताता चलूँगा कि ये स्मार्टफोन कितना चार्ज हुआ है और जो फाइनल रिजल्ट होगा, फाइनल रिजल्ट वाकई में बहुत ही सरप्राइजिंग था, उसके बारे में आपको आगे वीडियो में पता चल जाएगा। तो हेलो गाइस, मेरा नाम महेश और आप देख रहे हैं गीक माही। अगर आपको ऐसे टाइप की वीडियोस देखना पसंद है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, क्योंकि LG से रिलेटेड मैं काफ़ी सारे वीडियोस अभी कॉन्स्टेंटली डाल रहा हूं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि LG से रिलेटेड और भी काफ़ी सारे वीडियोज़ जल्दी ही आने वाली हैं। तो शुरू करते हैं इसका Charging test. आप यहाँ पर ये देखिए। तो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है मेरा LG G8X smartphone, और जिसको यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 0% पर है। और ये है मेरा टाइमर जो कि है यहाँ पर Realme X, और आप यहाँ पर देख सकते हैं इसको मैं एज अ टाइमर यूज़ करूँगा यहाँ पर। और ये है मेरा 16.2 वाट वाला LG का चार्जर, जिसको मैंने चार्जिंग केबल डॉट इन से ख़रीदा था, लेकिन इससे मैं इसको चार्ज नहीं करने वाला हूँ। आज मैं चार्ज करने वाला हूँ इस Asus के ROG Phone 3 के चार्जर से, जो कि 27 वाट के फास्ट चार्जर को भी सपोर्ट करता है। और जैसा कि अब आप यहाँ पर देख सकते हैं Asus ROG Phone 3, अगर आप इसकी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अब यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये हो गया केबल, लेकिन हम यहाँ पर इस केबल को यूज़ नहीं करने वाले हैं, क्योंकि ये जो चार्जर है वो type C to type C यहाँ पर केबल को सपोर्ट करता है। तो मार्केट में कई सारे ऐसे भी चार्जर हैं जो टाइप सी ना होकर वो USB type A to type C आपको चार्जर मिल जाएंगे, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। अब यहाँ पर सारी चीज़ों को हम इनपुट कर देते हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हम टाइमर को स्टार्ट करते हैं 3 2 1, और ये हुआ टाइमर स्टार्ट।
तो जैसा कि अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एल जी खुद ब खुद आपके स्मार्टफोन को ऑन कर देगा जैसे ही आप इसको चार्ज करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 10 मिनट बाद इसकी बैटरी 11% चार्ज हुई है। तो अब देखते हैं आगे की बाकी का रिज़ल्ट क्या होता है। तो आप जैसा कि देख सकते हैं 20 मिनट बाद इसकी बैटरी 21% चार्ज हो चुकी है और 40 मिनट के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी बैटरी 41% चार्ज हो चुकी है। और आफ्टर 60 मिनट यानी एक घंटे बाद बासठ परसेंट यानी 62% इसकी बैटरी चार्ज हो चुकी है। और आफ्टर वन आवर ट्वेंटी मिनट 79% इसकी बैटरी चार्ज हो चुकी है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक घंटे 40 मिनट बाद 91% इसकी बैटरी चार्ज हुई है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दो घंटे बाद 98% इसकी बैटरी चार्ज हो चुकी है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं जल्दी जल्दी अब यहाँ पर रिज़ल्ट को चाहता हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पर फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। और जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दो घंटे यहाँ पर सात मिनट हो चुके हैं और यहाँ पर अब जो है वो रिज़ल्ट मिलने ही वाला है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दो घंटे सात मिनट। आई होप आप अब समझ गए होंगे कि इसके 16.2 वाट वाले चार्जर और इस 27 वाट वाले चार्जर से कितना आउटपुट इसको लगता है। मेरे हिसाब से तो बिल्कुल सेम ही है, यानी कि आप अगर 16.2 वाट वाला इसका अगर चार्जर लेंगे उससे भी ये सेम आउटपुट को सपोर्ट करता है और ये चाहे 27 वाट वाला अगर चार्जर लगाएंगे तभी सेम काम करता है। तो मेरे हिसाब से अगर आपके पास कोई सा भी चार्जर है तो ये जो है वो दो घंटे नौ मिनट का ही उसके आसपास ही टाइम लगाता है। तो आप अपने हिसाब से इसको डिसाइड कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।